आज इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि शॉप की सेल्स को किस तरह बढ़ाया जाए या दुकान की बिक्री किस तरह से बढ़ाई जाए। ऐसा क्या उपाय करें आप अपने रेगुलर डे टू डे में कि जिससे कि आपकी शॉप बहुत अच्छे से चले, दुकान में किसी की कभी कोई नज़र ना लगे और दुकान एकदम बढ़िया तरह से चले, आपको प्रॉफिट होता रहे। हम लोग जो भी दुकान या जो भी बिज़नेस करते हैं वहाँ पे हमारी अच्छी इनकम हो, उससे हमारी ज़रूरतों की पूर्ति हो, ऐसा हमेशा होता रहे। साथ ही साथ मेरे पास एक रिक्वेस्ट आई थी कि हमारी दुकान की बिक्री कम हो गई है, ऐसा क्या उपाय करें कि फिर से दुकान हमारी अच्छे से चलने लगे। तो अगर आपको भी कभी ऐसी परेशानी आई है कि मेरी दुकान की बिक्री कम हो गई है, शॉप की सेल्स कम हो गई है, तो मैं आपको जो एक उपाय बताने वाली हूँ आप उसे करिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा, ज़रूर आपकी शॉप की सेल्स फिर से पहले जैसी हो जाएंगी। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ आपकी दोस्त नीता। मेरे चैनल neeta vikram में आप सबका स्वागत है। आप लोग कैसे हैं दोस्तों, ये बताने के लिए हमेशा की तरह सिर्फ जय माता दी लिखिएगा कमेंट। माता रानी हमेशा हम सबका कल्याण करती हैं, इसलिए हमें उनका नाम लेते रहना चाहिए, ये मैं हमेशा आपको बताती हूँ, तो आप लोग भी माता रानी का नाम ज़रूर लीजिए। दोस्तों साथ ही साथ अगर आज आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दीजिए, उसके बाजू में बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को भी प्रेस करिए। इससे आपको मेरे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन हमेशा मिलेंगे। एकदम फ्री है दोस्तों, तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ वो आपको इस तरह से मिलती रहेंगी। अब दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। आपके विचार जानना मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो प्लीज़ आप अपने जो भी विचार हैं वो मुझे ज़रूर बताइए। चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। काफ़ी सारे लोग आजकल शॉप हैं जिनकी वो काम करते हैं, कई बार आप लोग शॉप किराए से लेते हैं या फिर आपकी खुद की दुकान होती है, पर हम सभी चाहते हैं जब हमारी कोई दुकान हो या हम कोई भी काम करें तो उसमें हमें मुनाफा हो यानी प्रॉफिट हो। तो इसी तरह दुकान या शॉप की सेल्स में आपको प्रॉफिट हो, आपकी शॉप अच्छे से चले, आपको ऐसा क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले बहुत ही आसान सा उपाय है, जो भी आपकी शॉप है या जो आपकी दुकान है, तो जहाँ आप बैठते हैं, जो भी आपका सिटिंग पोजिशन है उसके पीछे की तरफ आप मोर का पंख लगाइए। मोर के पंख आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे। मोर के पंख के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, इतनी पॉजिटिविटी क्रिएट कर देते हैं उस जगह पर कि ऑटोमेटिक आपके पास जो आपकी कस्टमर्स हैं वो बढ़ जाएंगे, शॉप की सेल्स बढ़ेंगी, शॉप पे बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट होने लगेगा। तो आप अपने पीछे की तरफ मोर के पंख ज़रूर लगाइए, जो भी आपका वर्क प्लेस है या दुकान है वहाँ पर। दूसरा उपाय दोस्तों मैं आपको बता रही हूँ, जब आपकी कोई भी दुकान होती है वो एक ओपन प्लेस होता है, तरह तरह के लोग आते हैं, बहुत सारी चीज़ें वहाँ होती रहती हैं, कुछ सामान लेते हैं लोग, कुछ बातें अच्छी होती हैं, कुछ बातें बुरी होती हैं, तो उस जगह पे बहुत सारी वाइब्स इकट्ठी हो जाती हैं, कई नेगेटिव भी होती हैं, कुछ पॉजिटिव भी होती हैं। तो हमारा जो दुकान का पूजा घर है उसका आपको विशेष ख्याल रखना चाहिए। जब भी आप अपनी दुकान में पूजा करते हैं तो पूजा की मूर्ति और जगह को अच्छे से कपड़े से झाड़ें, डस्टिंग करें। वहाँ पर डस्टिंग करते वक्त आपको एक बहुत ही आसान सा बीज मंत्र मैं दे रही हूँ, बीज मंत्र आपको बोलना है।
ओम ह्रीं क्रीं श्रीं नमः, ओम ह्रीं क्रीं श्रीं नमः। दोस्तों बहुत ही आसान है, सिर्फ चार अक्षर हैं इस मंत्र में, ओम ह्रीं क्रीं श्रीं नमः। तो आपको ये मंत्र बोलते हुए अपने पूजा घर की सफाई करनी है। आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी शॉप इतनी अच्छे से चलने लगेगी। हर एक मंत्र का अपना बहुत ही अच्छा इफेक्ट होता है और इस मंत्र की आप अपने मंदिर की सफाई करते वक्त बोलिए, आपकी दुकान में बहुत ही अच्छी पॉजिटिविटी आ जाएगी और जो आपकी सेल्स हैं, दुकान का जो प्रॉफिट है वो बढ़ने लगेगा, दुकान में बहुत ही मुनाफा होने लगेगा। इस तरह से दोस्तों ये बहुत ही दो आसान उपाय हैं, इनको आपको हर रोज़ में करना है। मोर का पंख तो अगर आपने एक बार लगा दिया तो वो लगा रहेगा और जब भी आप अपनी दुकान में सफाई करें तो ये मंत्र बोलते हुए ज़रूर सफाई करें। जो भी आपने देवी देवता दुकान में रखे हैं उनकी पूजा तो आप नियमित तौर पे करते ही होंगे, पर आपको वहाँ पे मूर्ति को ज़रूर झाड़ना है और वहाँ पे जो उनका स्थान है उसको झाड़ना है, क्योंकि ओपन जगह पे जब दुकान होती है तो वहाँ रोज़ डस्ट भी आती है, साथ ही साथ बहुत सारी वाइब्स आती हैं। तो आप अगर मंदिर का ध्यान रखेंगे तो आपके जो दुकान की पॉजिटिविटी है वो बहुत बढ़ जाएगी। अब हम इसके बाद बात कर लेते हैं उन लोगों की जैसे दुकान जो पहले से चलाते आ रहे हैं पर अब उनकी दुकान की सेल्स कम हो गई हैं या दुकान कम चलती है, तो उन लोगों के लिए आज ये उपाय है। आपकी दुकान की बिक्री अगर कम हो गई है तो आप इस आसान से उपाय को करके अपनी दुकान की सेल्स बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए? आपको चाहिए थोड़ा सा साफ पानी, थोड़ी सी शक्कर और थोड़ी सी हल्दी। इन तीनों का आपको एक ऐसा घोल बना लेना है जो कि टपके नहीं, रुक जाए, यानी बहुत ही ज़्यादा पानी मत डाल दीजिएगा। तो हल्दी, शक्कर और पानी, पानी साफ़ पानी होना चाहिए, कोई भी गंदा पानी इस्तेमाल ना करें। अगर आपके पास गंगा जल अवेलेबल हो तो आप गंगा जल भी डाल सकते हैं। आप इस घोल को बना लीजिए। घोल बनाने के बाद आपको ये उपाय करना कब है, तो इस उपाय को आपको अपने राशि के अनुसार करना चाहिए। आपके जन्म की तिथि के अनुसार आपकी जो भी राशि होगी आप उस दिन पे इस उपाय को करेंगे। यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे रविवार को सिंह राशि वाले ये उपाय करेंगे, सोमवार को कर्क राशि वाले ये उपाय करेंगे, मंगलवार को मेष और वृश्चिक राशि वाले इस उपाय को करेंगे, बुधवार को कन्या और मिथुन राशि वाले इस उपाय को करेंगे, गुरुवार को धनु और मीन राशि वाले इस उपाय को करेंगे और शुक्रवार को वृषभ और तुला राशि वाले इस उपाय को करेंगे और शनिवार को मकर और कुंभ राशि वाले इस उपाय को करेंगे। मुझे पता है आप सबको इसको याद रखने में थोड़ा सा दिक्कत होगा, इसलिए मैं आपको ये सारे जो भी डेट्स हैं यानी डेज़ हैं सोम, मंगल, बुध, इसको लिख के और इनके आगे इनकी राशियाँ लिख के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, तो जिससे अगर आप इस वीडियो को जब भी देखेंगे तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपनी राशि को देख के उस दिन को आराम से आप याद कर सकते हैं। साथ ही साथ एक और चीज़, हमारे जैसे दो पक्ष होते हैं, एक शुक्ल पक्ष होता है और एक कृष्ण पक्ष होता है। जैसे जब भी मैं पक्ष के बारे में बोलती हूँ तो लोग फिर मुझसे सवाल करते हैं ये क्या होता है। जब आपका जो चंद्रमा है वो अपने साइज़ को बढ़ाता है तो हम उसे शुक्ल पक्ष कहते हैं। तो ये उपाय आपको तब करना है जब चंद्रमा अपने साइज़ को बढ़ा रहा है। ये सब आपको पता होगा कि चंद्रमा कब बढ़ता हुआ रहता है, तो ये आप आराम से बाहर देख के समझ सकते हैं। जब वो छोटे से लेके बड़ा होता है चंद्रमा, उस पक्ष को हम शुक्ल पक्ष कहते हैं। तो शुक्ल पक्ष में अपनी जन्म तिथि की जो भी राशि है उसके दिन आप इस उपाय को करें। जैसे मैंने आपको बता दिया है, राशियों का डिस्क्रिप्शन मैं आपको लिख के भी दे दूंगी, तो आपके लिए अब ये जानना आसान है कि आपको ये उपाय कब करना है। तो आप जब भी करें, आप किसी भी टाइम, यानी आप सुबह के समय या जब भी आपकी दुकान की साफ़ सफाई हो जाए, पूजा पाठ कर लें, तब आप इस उपाय को कर सकते हैं। दिन के समय आराम से करिए। आप ले जाइए ये जो घोल है अपनी दुकान में, दुकान का जो गेट है, गेट के कोने में आप गेट के किसी भी कोने में जहां आपको लगता है कंफर्टेबली आप इस उपाय को बना सकते हैं, आप बना दीजिए। वहाँ पे आपको दोस्तों सातिया बनाना है इस घोल से। इस घोल से आपको क्या बनाना है, सातिया। आप सातिया की फ़ोटो देख सकते हैं कि सातिया कैसा बनता है। ये पीले रंग का सातिया बन के इस तरह से आपकी दुकान के एक कोने में आप बना दें। छोटा ही बनाइएगा, बहुत बड़ा मत बनाइएगा, क्योंकि बनाने के बाद आपको इस पे लगाना है भोग। भोग किस चीज़ का लगाना है, भुने हुए चने मिलते हैं, काले चने मार्केट में आपको भुने हुए मिल जाएंगे, और गुड़ लेना है। तो आप बीस पच्चीस रुपये का या पचास या इक्यावन रुपये का जो भी आप लेना चाहें, आप ये सब सामान लें। क्या लेंगे, गुड़ और चना। गुड़ और चना आप सबको पता है, बहुत बार सब लोग इसका भोग लगाते हैं। तो गुड़ और चने का आपको भोग लगाना है। और ये जो प्रसाद है आपको, ये प्रसाद आप पक्षियों के लिए रख देंगे। तो आप बहुत सारा मत ले लीजिएगा, आप बीस पच्चीस रुपये का भी लेंगे तो काफ़ी है। एक किसी बर्तन में रख के बाहर की तरफ आप इसे पक्षियों को दे दें, या जहाँ पे भी आपको पता है पक्षी मिलते हैं आप उन्हें इसको खिला दें। तो पक्षियों को आपको ये प्रसाद चढ़ा हुआ खिला देना है। और जो सातिया आपने बनाया है आप उसे एक पीले रंग के कपड़े से ढक दें। पीले रंग का कपड़ा ढकने के लिए आप उसके चाहे चाहें तो चारों तरफ सेलो टेप लगा के उस कपड़े से ढक सकते हैं, या फिर सेलो टेप नहीं है तो आटे को मार के हल्का सा लई जैसा बना लिया जाता है और वो थोड़ा चिपचिपा हो जाता है। तो कपड़े के कोने-कोने पे आप वो छोटी-छोटी आटे की लोइयां लगा दें और चारों तरफ से उसको दबा के बंद कर दें। बहुत सारे लोग जो पूजा पाठ में कभी-कभी पेज वगैरह चिपकाते हैं तो वो भी इस मेथड का यूज़ करते हैं। वो नहीं है तो आप जो कपड़ा है, कपड़े के कॉर्नर पर ग्लू स्टिक लगा दें, फेविकॉल का ग्लू स्टिक थोड़ा सा, और आप इस जो सातिया आपने जहाँ बनाया है उसको ढक दें। बार-बार उस जगह को न देखें। इस तरह से करने से क्या होगा, बृहस्पति की आपके ऊपर कृपा होने लगेगी और जो दुकान की बिक्री कम हो गई है या घट गई है वो बढ़ने लगेगी। दोस्तों, ये बहुत ही आसान उपाय है बृहस्पति देव को प्रसन्न करने का, आपकी दुकान की बिक्री बढ़ाने का। तो आपकी जो शॉप है अब उसकी सेल्स फिर से बढ़ने लगेंगी। थोड़ा जब भी आप कोई उपाय करें थोड़ा सब्र रखें, एक ही बार करना है ये उपाय आपको। और आप चाहें तो इसके बाद जैसे आपने जब भी वो लगा दिया है, जब भी आपके पास समय हो या फिर जब भी आपको लगता है तो आप फिर से बस वहाँ पे भोग लगा दें, यानी आप वैसे ही इसको ढका रहने दें और आप जाके वो जो दाने हैं वो आप पक्षियों को खिला सकते हैं। वैसे आप एक ही बार करेंगे तो काफ़ी है ये उपाय, आपको बार-बार नहीं करना है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा आपको करना क्या है और कब करना है। कब करने के लिए दोस्तों फिर से आप अगर अपनी जो भी आपकी जन्म तिथि की राशि है आप उस दिन आपको ये उपाय करना है। अब जैसे कई लोग होंगे जिनको उनकी राशि नहीं पता होगी, बहुत सारे लोग होते हैं उनको उनका बर्थ डेट या टाइम नहीं पता होता, तो आप इस उपाय को जब आप अगर आपको कुछ भी नहीं पता है अपने बारे में तो आप इस उपाय को गुरुवार के दिन कर लीजिए, क्योंकि हम इस उपाय को बृहस्पति देव की प्रसन्नता के लिए कर रहे हैं। और हमेशा मन में अच्छे भाव रखिए, भगवान से प्रार्थना करिए कि वो आपकी दुकान में सुख समृद्धि लाएँ और दुकान की बिक्री बढ़ा दें। तो इस तरह आप अपनी शॉप की अच्छाई के लिए इस उपाय को कर सकते हैं। इससे आपकी शॉप में आपको फिर से प्रॉफिट होने लगेगा और दिनों दिनों दिन आपकी दुकान की सेल्स भी बढ़ती जाएगी, आपका बिजनेस अच्छे से चलेगा। तो बिजनेस के फ़ायदे के लिए क्या करना चाहिए, दुकान में फ़ायदे के लिए क्या करना चाहिए, शॉप के फ़ायदे के लिए क्या करना चाहिए, ये आज सारी बातें हमने कर ली हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपको पसंद आएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो हमेशा की तरह लाइक करिए, कमेंट करके मुझे बताइए और मेरे सभी वीडियो देखने के लिए कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट ज़रूर देखिए, वहाँ पे मैं आपके साथ लिंक शेयर करूँगी। साथ ही साथ कोशिश करूँगी कि फर्स्ट जो कमेंट सेक्शन है वहाँ पे भी मैं ये राशि वाली चीज़ें आपके लिए लिख दूँ। और दोस्तों thanks for watching my video. अगली बार दोस्तों फिर आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्ते।